तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली जितने भी class 10th और 12th वाले विद्यार्थी हैं, आप सभी लोगों को मैं बता दूं कि ये Urdu grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का Episode 8 है, जिसमें हम लोग 20 क्वेश्चन तो करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले class 10th, ठीक है, और Class 12th दोनों क्लास के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का लाइव स्टार्ट होने वाला है। तो आप सभी लोगों को मैं बता दूं कि आप लोग कम्युनिटी पोस्ट देखते रहिएगा, डेट और टाइमिंग जो है ना कम्युनिटी में ही पोस्ट किया जाएगा, ठीक है। कितना बजे से लाइव क्लास स्टार्ट होगा और किस तारीख से, ये आप लोग कम्युनिटी पोस्ट में देखते रहिएगा। और लाइव क्लास में आप लोगों को अनिवार्य है जुड़ना, किसी भी हाल में किसी भी परिस्थिति में आप लोग लाइव क्लास में ज़रूर जुड़िए और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़िए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराया जाएगा, सारे के सारे एमसीक्यूज़। और वो भी नहीं तो मैं आप लोगों को बता दूं कि एपिसोड वाइज चलेगा, यानी कि Class 12th Urdu का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का एपिसोड चलेगा, यानी कि एपिसोड 1, ठीक है। एपिसोड जो चलेगा ये लाइव चलेगा, ठीक है। उसी तरीके से class 10th का भी चलेगा, class 10th के urdu के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का एपिसोड, यानी कि ऑब्जेक्टिव हो या फिर सब्जेक्टिव हो, एपिसोड में ही चलेगा, एपिसोड 1 2 3 करके, ठीक है। तो लाइव क्लास के लिए आप लोग बी रेडी हो जाइए, कम्युनिटी पोस्ट देखते रहिएगा। और अब आप लोग की एकदम धुआंधार एकदम ज़बरदस्त क्लासेस चलेंगी, क्योंकि आप लोग का अब एग्ज़ाम नज़दीक है, ज़्यादा दूर नहीं है, आप लोगों का एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक आ चुका है। तो इसी वजह से अब समय है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने का। और अभी तक आप लोगों ने चैप्टर वगैरह कंप्लीट नहीं किया है तो पहले से ही class 10th हो या फिर 12th, सारे के सारे urdu का चैप्टर कंप्लीट करके रखें, ताकि लाइव क्लास में जब क्वेश्चन कराया जाए तो आप खुद से आंसर बता सकें। तो चलिए आज के इस एपिसोड में, यानी कि Episode 8 है, इसमें हम लोग 20 क्वेश्चन करने वाले हैं, एमसीक्यूज़ यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं। तो 20 में 20 आप लोगों को सही करना है और ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन भी नहीं रखी हूँ। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 41 है, क्योंकि ऑलरेडी एपिसोड 7 तक हम लोग 40 क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। तो ये Episode 8 है, यानी कि क्वेश्चन नंबर 41 से सवाल स्टार्ट हो रहा है। और सवाल है कि दर्ज ज़ैल में से लाहका वाले लफ्ज़ की निशानदेही कीजिए। बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है, आप लोग खुद से आंसर बता सकते हैं, फटाफट आंसर बताना शुरू कीजिए। दर्ज ज़ैल में लाहका वाले, ला से लाहका, ला से लास्ट, यानी कि जो हुरूफ लास्ट में जुड़कर एक नया शब्द बना दे उसे कहते हैं लाहका। तो लाहका वाला लफ्ज़ की निशानदेही करना है, पहचानना है। बताइए, ऑप्शन ए में है बरक्स, बी में है बेअदब, सी में है फ़िक्रमंद और डी में है नालायक, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? लाहका वाला लफ्ज़। सबसे पहले देखिए बर अक्स, अक्स के स्टार्टिंग में यानी कि शुरू में जुड़ा हुआ है बर, यानी कि ये तो साबका है, ये तो होगा नहीं।
अदब के आगे यानी कि अदब के शुरू में जुड़ा हुआ है बे, ये भी साबका वाला लफ्ज़ है, ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा। लायक के शुरू में जुड़ा हुआ है ना, ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा क्योंकि ये भी साबका वाला लफ्ज़ है, यानी कि option number C is the correct answer. फ़िक्रमंद, फ़िक्र के लास्ट में जुड़ा हुआ है मंद, ठीक है, तो ये है लाहका वाला लफ्ज़, ऑप्शन नंबर सी हो गया इस सवाल का सही जवाब। ठीक है, दूसरा सवाल देखिए, यानी कि क्वेश्चन नंबर 42, आज के इस एपिसोड का तो ये दूसरा ही सवाल है। सवाल है कि दर्ज ज़ैल में से साबका वाले लफ्ज़ की निशानदही करे। ऑप्शन ए में है कारखाना, बी में है कब्रिस्तान, सी में है बाअदब, डी में है मोटर गाड़ी। अब यहाँ पर साबका वाले लफ्ज़ की निशानदेही करना है, यानी कि जो शुरू में जुड़े। तो कारखाना, देखिए ये खाना लास्ट में जुड़ा हुआ है, ये तो लाहका वाला लफ्ज़ है, ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा। कब्रिस्तान, ये भी लाहका वाला लफ्ज़ है, लास्ट में स्थान जुड़ा हुआ है। और उसके बाद से मोटर गाड़ी, लास्ट में गाड़ी, मोटर और लास्ट में गाड़ी, ये भी जो है ना लाख, एक मिनट मैं क्या बोल रही हूँ, साबका वाले लफ्ज़ की निशानदेही करनी है ना, तो देखिए अदब के शुरू में जुड़ा हुआ है बा, बा अदब, ये है साबका वाला लफ्ज़। बाकी ऑप्शन नंबर डी में जो है ना मोटर गाड़ी, सबसे पहले शुरू में था मोटर और लास्ट में जोड़ दिया गया है गाड़ी, तो ऑप्शन नंबर डी तो होगा नहीं क्योंकि ये लाका है, कब्रिस्तान भी नहीं होगा और कारखाना भी नहीं होगा। यहाँ पर डायरेक्ट दिख जा रहा है कि अदब के शुरू में जुड़ा है बा, तो यही है साबका वाला लफ्ज़, C is the correct answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 43 है कि चोरी करना क्या है। ऑप्शन ए में है फ़ेल मुस्बत, बी में है फ़ेल मनफी, सी में है फ़ेल मुफरद और डी में है फ़ेल मुरक्कब। तो चोरी करना आप लोगों के हिसाब से बताइए क्या होगा। चोरी करना क्या है, फ़ेल मुस्बत है कि फ़ेल मुफरद है कि फ़ेल मुरक्कब है कि फ़ेल मनफी है। देखिए फ़ेल मुस्बत तो होगा नहीं, ठीक है, क्योंकि जिस काम का होना ज़ाहिर हो उसे कहते हैं हम लोग फ़ेल मुस्बत। ठीक है, फ़ेल मनफी जिस काम को करने के लिए मनाही हो तो ये तो होगा नहीं। और फिर फ़ेल मुफरद कहते हैं वैसा काम जो सिर्फ एक लफ्ज़ से ज़ाहिर हो, यानी कि एक लफ्ज़ वाला फ़ेल क्या कहलाता है, फ़ेल मुफरद कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पर दो लफ्ज़ है, चोरी और करना, यानी कि इस फ़ेल में दो लफ्ज़ है, चोरी और करना, तो दो अगर लफ्ज़ हो तो उसे कहते हैं फ़ेल मुरक्कब। ठीक है, एक लफ्ज़ वाला फ़ेल फ़ेल मुफरद कहलाएगा, और अगर फ़ेल में दो क्रिया में काम में दो लफ्ज़ हो, चोरी और करना, ये एग्जाम्पल है, तो ये क्या कहलाएगा, फ़ेल मुरक्कब। तो option number D is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 44 है कि दर्ज ज़ैल में से हरूफ फ़ौकानी की पहचान करें। ऑप्शन ए में है ते, बी में है पे, सी में है सॉरी बी में है पे और सी में है पे और डी में है ऐन। तो हरूफ फ़ौकानी किसे कहते हैं आप लोग बता दें ज़रा।
हुरूफ हुरूफ फ़ौकानी कहते हैं वह हरूफ जिसके ऊपर नुक्ता हो, और हुरूफ तहतानी कहते हैं जिसके तह में यानी कि जिसके नीचे नुक्ता हो। अगर हर्फ के नीचे नुक्ता है तो उसे हुरूफ तहतानी कहते हैं, और जिस हर्फ के ऊपर नुक्ता हो तो उसे कहते हैं हुरूफ फ़ौकानी। तो बे के नीचे नुक्ता है तो ये तो हुरूफ तहतानी होगा, हुरूफ फ़ौकानी होगा नहीं, ऑप्शन नंबर बी नहीं होगा। पे के नीचे नुक्ता है, ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा, डी भी नहीं होगा क्योंकि इसमें नुक्ता ही नहीं है। अब देखिए यहाँ पर ते जो है ना, ते के ऊपर नुक्ता है तो इसी को क्या कहेंगे, हुरूफ फ़ौकानी। जिस हर्फ के ऊपर नुक्ता हो उसी को क्या कहते हैं, हुरूफ फ़ौकानी कहते हैं। तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 44 है, सॉरी 45 है कि वाव मादूला की पहचान करें। ऑप्शन ए में है खून, बी में है ख्वाहिश, सी में है ज़ोर और डी में है शऊर। अब देखिए वाव मादूला किसे कहते हैं, जिस वाव को लिखा तो जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता, उस तरह के वाव को कहा जाता है वाव मादूला। वाव वाव बोलने से ऐसा लग रहा है वाव, ठीक है। तो वाव आखिर है क्या बताइए, वाव मादूला इन चारों में से कौन है? खून तो होगा नहीं क्योंकि इसमें वाव को पढ़ा जा रहा है। ये ख्वाहिश लिखा गया है लेकिन पढ़ा जाएगा ख्वाहिश, तो जी हाँ, इसी वाव को लिखा तो जा रहा है लेकिन पढ़ा नहीं जा रहा है, तो option number B is the correct answer, यही हो जाएगा वाव मादूला। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 46 कि मुंदरजा ज़ैल में से मुअन्नस लफ्ज़ की पहचान करें। मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ की पहचान करनी है आपको। ऑप्शन ए में है तीर, बी में है परहेज़, सी में है पागल और डी में है मस्जिद। क्या होगा इस सवाल का सही जवाब? तीर तो और बी में है परहेज, क्या होना चाहिए? तीर तो होगा नहीं क्योंकि तीर एक मुअन्नस नहीं बल्कि मुज़क्कर लफ्ज़ है, यानी कि पुल्लिंग लफ्ज़ है। तीर दिल पर लगा, लगी नहीं, तीर दिल पर लगा, तो लगा बोला जा रहा है यानी कि तीर क्या है, एक मुज़क्कर है, ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा। परहेज़ करना चाहिए, आपको इससे परहेज़ करना चाहिए, तो परहेज़ करनी चाहिए नहीं करना चाहिए, ये भी एक मुज़क्कर है, ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा। वह पागल हो गया है, ठीक है, या फिर एक मिनट, ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं, बी तो होगा नहीं, और पागल लफ्ज़ भी क्या है, ये भी एक मुज़क्कर लफ्ज़ है, ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा। मस्जिद ये एक मुअन्नस लफ्ज़ है, option number D is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 47 कि दर्ज ज़ैल में से मुज़क्कर लफ्ज़ की निशानदेही कीजिए। अब यहाँ पर पुल्लिंग शब्द को पहचानना है। ऑप्शन ए में है धड़कन, बी में है बुंद, सी में है इमारत और डी में है हौसला। तो क्या होना चाहिए इस सवाल का सही जवाब? मुज़क्कर लफ्ज़ यानी कि पुल्लिंग लफ्ज़ की निशानदेही करनी है, पुल्लिंग लफ्ज़ को पहचानना है आपको। तो सबसे पहले तो धड़कन, धड़कनें बढ़ गई, बढ़ गया नहीं बढ़ गई, तो ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा क्योंकि एक मुअन्नस लफ्ज़ है। बूंद, बूंद भी मुअन्नस लफ्ज़ है, आप लोग जानते ही होंगे। इमारत बड़ी है, ठीक है, इमारत भी नहीं होगा क्योंकि ये भी एक मुअन्नस लफ्ज़ है। हौसला, हौसला मुज़क्कर लफ्ज़ कहलाएगा, ठीक है। Option number D is the correct answer. क्यों? क्योंकि आप लोग सुने होंगे उसमें कितना हौसला है, देखते हैं कितनी नहीं कितना हौसला, ठीक है। तो हौसला एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 48 के मुमताज़ के मानी क्या है। आप सिर्फ शाहजहाँ और मुमताज़ की के बारे में सुने होंगे, ताजमहल के बारे में सुने होंगे कि मुमताज़ के नाम पर ही रखा गया है ताजमहल। तो बताइए ज़रा मुमताज़ का मानी क्या होता है, ठीक है। बहुत कम ही लोग जानते होंगे और अगर आप लोग इस सवाल का सही जवाब बता देते हैं तो बहुत बढ़िया है। ऑप्शन ए में है ख़ास, बी में है सबसे अलग, सी में है खूबसूरत और डी में है पोशीदा। बता दीजिए, इसी बात पर देखते हैं कि आप लोगों को मुमताज़ का मानी पता है कि नहीं। बताइए मुमताज़ का मानी ख़ास होगा कि सबसे अलग होगा कि खूबसूरत होगा कि पोशीदा होगा? ख़ास, सबसे अलग, खूबसूरत, पोशीदा। सबसे पहली बात तो पोशीदा होने वाला नहीं है। मुमताज़ का मानी खूबसूरत भी नहीं, ख़ास भी नहीं, सबसे अलग होता है। मुमताज़ का मानी क्या होता है? सबसे अलग, सबसे यूनिक, डिफरेंट, ठीक है। तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 49 कि आसमान से बातें करना मुहावरे का मानी क्या है। ऑप्शन ए में है गुस्सा होना, बी में है बेइंतहा कोशिश करना, सी में है बहुत मगरूर होना और डी में है शर्मिंदा होना। आसमान से बातें करने मुहावरे, आसमान से बातें करने, इस मुहावरे का मानी होता है बहुत मगरूर होना, ठीक है। आसमान से वो आजकल जो है ना आसमान से बातें कर रहा है, यानी कि बहुत मगरूर हो गया है, ठीक है। उसको अपने आप पर बहुत ज़्यादा गुरूर है, घमंड आप यूँ कह सकते हैं, ठीक है। तो option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, पचास नंबर सवाल पर आ चुके हैं। वह लोग बहुत नाराज़ हैं, कौन सा सीगा है? ऑप्शन ए में है जमा मुतकल्लिम, बी में है वाहिद हाजिर, सी में है जमा गायब और डी में है जमा हाजिर। सीगा से क्वेश्चन पूछा गया है, वह लोग बहुत नाराज़ हैं, तो सबसे पहली बात तो वह यानी कि थर्ड पर्सन की बात की जा रही है, यानी कि गायब वाला ही हो सकता है, और वह लोग वो तो वाहिद नहीं है, जमा है, यानी कि जमा और प्लस गायब, जमा गायब। ऑप्शन नंबर सी में देखिए जमा और गायब दिख रहा है, इसको धीरे से टिक करके आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 51 है कि जिस इस्म से औज़ार या फिर हथियार का होना ज़ाहिर हो उसे क्या कहते हैं। ऑप्शन ए में इसमें आला, बी में इसमें सौत, सी में इसमें ज़र्फ़ और डी में इसमें मुसग़्ग़र। तो जिस इस्म से औज़ार या फिर हथियार का नाम ज़ाहिर हो, आप लोग को कितना बार, हज़ार बार बताया गया है कि उस तरह के नाम, उस तरह के इस्म को कहा जाता है इस्म आला। तो ये तो आप लोग आसानी से बता सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 52 कि बिन्नते मुबारक, बिनते मुबारक क्या है? ऑप्शन ए में है कुन्नियत, बी में है लक़ब, सी में है ख़िताब और डी में है तखल्लुस। बताइए बिनते मुबारक क्या है? कुन्नियत है कि लक़ब है कि ख़िताब है कि तखल्लुस है? क्या होना चाहिए इसका सही जवाब? बिनते मुबारक। याद कीजिए, कुछ याद आ रहा है? मैं आप लोग को बताई थी कि जिस नाम के स्टार्टिंग में अगर अबू लगा हो, ठीक है, उम लगा हो, बिंत लगा हो, ठीक है, या फिर इब्न लगा हो, ये चार, ये चार अगर लफ्ज़ लगा हो, बिंत, इब्न, अबू या फिर उम, तो उस तरह के नाम को आप लोग बिना सोचे समझे धीरे से लक़ब टिक कर दीजिएगा। यानी कि देखिए ऑप्शन नंबर बी में लक़ब दिखाई दे रहा है, इसको धीरे से टिक कर दीजिए, ठीक है। यानी कि, यानी कि एक मिनट, लक़ब मैं बोल रही हूँ, सॉरी सॉरी, कुन्नियत, उसको धीरे से कुन्नियत टिक कर देना है, ठीक है। जिस नाम में अबू, बिंत, उम या फिर इब्न हो, उस तरह के नाम को आप लोग क्या कहेंगे? कुन्नियत कहेंगे, ठीक है। कुन्नियत कहा जाता है, मतलब कि ये कुन्नियत उस तरह के नाम को कहते हैं जो रिश्ते की बिना पर रखा जाए, ठीक है। बिंत मुबारक, उम कुलसुम, अबुल कासिम, ठीक है। तो बिंत, उम, अबू, ठीक है, ये सभी जिस नाम में लगा हुआ दिखाई दे उसको धीरे से आप कुन्नियत टिक कर दीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 53, वह लफ्ज़ जो इशारा करने के लिए मुकर्रर हो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में है इसमें अलम, बी में इसमें ज़मीर, सी में इसमें मौसूल और डी में इसमें इशारा। तो ऑब्वियसली बात है कि जो लफ्ज़ इशारा करने के लिए मुकर्रर की गई हो उसे इसमें इशारा ही करेंगे, कहेंगे। Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 54 कि मानी के एतबार से इसम की कितनी किस्में हैं? ऑप्शन ए में है एक, बी में है दो, सी में है तीन और डी में है चार। तो मानी के लिहाज से आपको पता होना चाहिए कि इस्म की दो किस्में हैं, ठीक है। आप कहेंगे कि मैम आप तो बताई थी कि इसम की तीन किस्में हैं, इसमें जामिद, इसमें मसदर, इसमें मुश्तक, तो वो मैं बनावट के लिहाज से बताई थी ना। मानी के एतबार से, यानी कि मानी के लिहाज से इसम की दो किस्में हैं, इसमें ज़ात और इसमें सिफत। Option number B is the correct answer. दो किस्में कौन सी? इसमें ज़ात और इसमें सिफत, ठीक है। ये मानी के लिहाज से दो किस्में हैं इसम की। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन तो वही है, बनावट के लिहाज से इसम की कितनी किस्में हैं? ऑप्शन ए में एक, बी में दो, सी में तीन और डी में चार। तो बनावट या फिर इश्तिकाक के लिहाज से इसम की तीन किस्में हैं। अब इसको कहेंगे, इसको लगाएंगे तीन, C is the correct answer. कौन कौन सा बनावट के लिहाज से इसम की जो तीन किस्में हैं वो कौन कौन सी हैं? इसमें जामिद, इसमें मसदर, ठीक है, और इसमें मुश्तक, इसम की तीन किस्में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 56 कि तुम कौन हो, कौन सा जुमला है। ऑप्शन ए में है मुस्बत, बी में है मनफी, सी में है सवालिया और डी में है इंशाइया।
तुम कौन हो, यानी कि सवाल पूछा जा रहा है, तो ये जुमला का सवालिया किस्म है, यानी कि सवालिया टाइप है। ये कौन सा जुमला कहलाएगा? सवालिया जुमला कहलाएगा। Option number C is the correct answer, क्योंकि सवाल पूछा जा रहा है, जिस जुमले के ज़रिए सवाल पूछे जाए उस तरह के जुमले को कहते हैं सवालिया जुमला। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 57 कि चोर पकड़ा गया कौन सा जुमला है? ऑप्शन ए में है मुस्बत, बी में खबरिया, सी में सवालिया और डी में है इंशाइया। ये भी बहुत आसान सवाल है। चोर पकड़ा गया, इसमें जुमला का टाइप बताना है कि ये कौन सा जुमला है। तो चोर पकड़ा गया क्या जाहिर हो रहा है? ये मुस्बत तो पहले होगा नहीं, सवालिया तो होगा नहीं क्योंकि सवाल तो पूछा नहीं जा रहा है। चोर पकड़ा गया यानी कि इससे हमें ख़बर मिल रही है, जिस जुमले के ज़रिए हमें कोई ख़बर मिले, न्यूज़ मिले, उस तरह के जुमले को कहते हैं ख़बरिया जुमला, यानी कि option number B is the correct answer. चोर पकड़ा गया ये एक ख़बरिया जुमला कहलाएगा। आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58 कि आशिक का ज़िद होगा, यानी कि आशिक का अपोजिट वर्ड, विपरीतार्थक शब्द बताना है, उल्टा मानी रखने वाला लफ्ज़ बताना है। ऑप्शन ए में है बेवफा, बी में है दुश्मन, सी में है माशूक और डी में है बेशरम। तो आशिक का अपोजिट क्या होगा? बेवफा होगा या फिर दुश्मन या फिर माशूक या फिर बेशरम? तो आप लोगों को मैं बता दूं कि आशिक का ज़िद यानी कि अपोजिट होता है माशूक। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 59 की अदब का जमा होगा। ऑप्शन ए में है आदाब, बी में है अदीब, सी में है अदबा और डी में है अदबी। बताइए अदब का जमा क्या होना चाहिए? अब यहाँ पर कुछ विद्यार्थी जो है ना ऑप्शन नंबर ए और, और ऑप्शन नंबर बी इन दोनों में कंफ्यूज होंगे, क्योंकि अदब का जमा आदाब भी हो सकता है, अदीब भी हो सकता है, कौन सा सही है? तो मैं आप लोगों को बता दूं कि अदब का जमा जो है ना वो होता है आदाब। Option number A is the correct answer. जिन लोगों ने भी ऑप्शन नंबर ए लगाया बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 60 कि हकीकत का ज़िद क्या होगा? ऑप्शन ए में है सच, बी में है झूठ, सी में है अहमक और डी में है मजाज। तो यहाँ पर लास्ट सवाल है 60 नंबर, आज के इस एपिसोड का लास्ट सवाल बता दे अपने हिसाब से कि हकीकत का अपोजिट क्या होगा। हकीकत का अपोजिट होगा मिजाज। Option number D is the correct answer, क्योंकि ऑलरेडी ये चीज़ आपको पढ़नी भी है। एक होता है इश्क हकीकी, ठीक है, इसके इश्क हकीकी, ठीक है, और एक होता है इश्क मिजाजी, ठीक है। जो इश्क खुदा से की जाए उसे इश्क हकीकी कहते हैं, ठीक है। और जितने भी शुअरा होते हैं, मतलब जितने भी शायर, बड़े बड़े शायर, मिर्ज़ा गालिब हो गए, मीर तकी मीर हो गए, अमीर खुसरो हो गए, ठीक है, तो ये जो है ना इश्क हकीकी पर भी शेर व शायरी की है और इस इश्क मिजाजी पर भी शेर व शायरी किए हैं, ठीक है। तो इश्क हकीकी ज़्यादातर पहले के ज़माने में जब गज़ल का शुरुआती दौर था उस वक्त जो है ना इश्क मिजाजी पर ज़्यादा ज़ोर दिया जाता था, यानी कि जो इंसानों से मोहब्बत की जाती है उसे इश्क मिजाजी कहते हैं और जो खुदा से मोहब्बत की जाती है उसे उसे इश्क हकीकी कहते हैं, ठीक है। तो ज़्यादातर जो गज़लें कही गई हैं, मिर्ज़ा गालिब होंगे या फिर पहले के ज़माने में, मतलब जो गज़ल का शुरुआती दौर था जिसमें गज़ल को बहुत ज़्यादा मकबूलियत मिल रही थी, तो उस वक्त जो है ना गज़ल का जो मेन मोटिव था, मतलब गज़ल लिखने का, वो इश्क मिजाजी था, ठीक है। और फिर जो है ना अलग अलग टॉपिक पर गज़ल कहे जाने लगे और जिसमें इश्क हकीकी मतलब कि और जितने भी सूफ़ी शायर थे वो इश्क हकीकी पर ही ज़्यादा ध्यान दिए, इस पर ज़्यादा ज़ोर दिए, ठीक है। तो ये दो तरह का होता है और यहाँ पर ये चीज़ हो सकता है कि एग्ज़ाम में पूछ दे। बाकी हकीकत का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड मिजाज याद रखिएगा, मिजाज का अपोजिट वर्ड हकीकत, ठीक है। तो ये साठ क्वेश्चन थे आज के इस एपिसोड में। हम लोग टोटल बीस क्वेश्चन किए। आप लोगों को बीस में बीस क्वेश्चन जो है ना बता दें कि कितना सही आप लोग कर पाए हैं और बाकी जो चीज़ें आप लोगों को समझ में आई हैं और वीडियो अच्छा लगा है देन वीडियो को लाइक ज़रूर करें और लास्ट में कमेंट बॉक्स में अभी के अभी आप लोग लिख कर बता दें कि किसी भी तरह का कोई डाउट तो नहीं है। जो कुछ भी आज के इस वीडियो में, आज के इस एपिसोड में क्वेश्चन कराया गया है, ये क्वेश्चन आप लोग को समझ में आया है कि नहीं, और वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना है। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट, ताकि हर रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। आज के इस एपिसोड में हम लोग टोटल बीस क्वेश्चन किए हैं। इन द सेम वे इसका जो नेक्स्ट एपिसोड होगा एपिसोड नाइन, उसमें भी हम लोग बीस क्वेश्चन करेंगे और आप लोग बीस में बीस क्वेश्चन करने के लिए अभी से ही तैयार हो जाइए। एपिसोड नाइन थोड़ा सा आप लोग वेट कर लीजिए, वीडियो अपलोड करने में थोड़ी लेट हो जा रही है, सारा कंटेंट वगैरह और फिर लाइव क्लास स्टार्ट होने वाला है तो उसी में थोड़ी मैं बिज़ी हो जा रही हूँ, तो आप लोग थोड़ा इंतज़ार करें। टेंथ ट्वेल्थ का लाइव क्लास स्टार्ट होगा और इतना सारा हम लोग urdu grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर ही चुके हैं और ये एपिसोड कंटिन्यू रहेगा, ये स्टॉप नहीं होगा। और बाकी जो लाइव क्लास स्टार्ट होने वाला है उसका आप लोग इंतज़ार करें। और ये urdu grammar का एपिसोड जो नाइन आने वाला है, मतलब आज का तो ये एपिसोड एट है, नाइन बहुत जल्द अपलोड होगा, आप लोग थोड़ा सा इंतज़ार कर लें क्योंकि सारा सिस्टम और कंटेंट वगैरह रेडी करने में थोड़ा सा समय लग जाता है। और वीडियो अपलोड जिस दिन नहीं हो पा रहा है उस दिन आप लोग प्रीवियस पिछला वाला वीडियो ही देखकर जो पहले से ही अपलोडेड है उसको देखकर आप लोग रिवीजन कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग इसके नेक्स्ट एपिसोड में, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।